हमारे पास इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, a wire carrying a current I is kept in a X Y plane along the curve Y. जो हमारे पास एक्सप्रेशन दिया हुआ है कुछ ऐसे दिया हुआ है और हमें बताया जा रहा है कि ये हमारे पास वायर है जिसे कर्व की फॉर्म में ऐसे ड्रॉ करने पे कुछ ऐसा ही बनता है अपने पास। हमने वेव वाला चैप्टर पढ़ा है, उसमें ऐसा ही बनता है ये। फिर हमें बताया जा रहा है कि इसमें कितना आई फ्लो हो रहा है, आई फ्लो हो रहा है इसमें आई करंट, इसमें आई फ्लो हो रहा है, सही है, इसमें I amount of current flow हो रहा है। तो हमसे पूछा जा रहा है, अच्छा हमने इसे एक्स वाई प्लेन में रखा हुआ है यहाँ पे। फिर हमें बताया जा रहा है find the magnitude of the magnetic force on the portion of the wire between X zero to X lambda. तो मतलब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो जो एक्स की वैल्यू है वो क्या है मेरे पास, ज़ीरो है, क्योंकि मेरा ओरिजिन है, यहाँ पे सारे पॉइंट ज़ीरो होंगे ना अपने पास। अच्छा, हमें एक और बात बताई जा रही है कि जो हमारा magnetic field है वो जेड डायरेक्शन की तरफ है। बेसिकली जो magnetic field है वो हमारी तरफ आ रही है, सही है, यहाँ तक बात समझ सकते हो। अब magnetic field B exist in the Z direction, तो magnetic field हमारी तरफ बाहर की तरफ आ रही है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि ध्यान देने वाली बात यह है कि जो magnetic field है वो आउटसाइड आ रहा है यहाँ से, सही है। तुम इसे समझ सकते हो, ऐसे पूरे जगह पे ऐसे सेम आ रहा हो रहा है। यहाँ पे डॉट मतलब क्या होता है अपने पास, ये जो डॉट होता है इसका मतलब होता है अपने पास आउटसाइड, magnetic field आउटसाइड है, और क्रॉस का मतलब क्या होता है अपने पास, इनसाइड, magnetic field इनसाइड है, बट यहाँ पे magnetic field आउटसाइड है, सही है। तो हमारे पास ये पोर्शन, ये वाला आ, हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे, सही है। जब मैग्नेटिक फो जो magnetic field है वही नहीं रहेगी तो हम मैग्नेटिक फोर्स ऐसे बता सकते हैं, इसीलिए हमारे पास इंपॉर्टेंट है यहाँ पे magnetic field का होना। डायरेक्शन क्या है अपने पास, बाहर की तरफ है। आई जैसे फ्लो हो रही है अपने पास, आई अपने पास फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो जो मेरा फोर्स है वो कैसे हो रहा है, मेरे पास फोर्स, अगर मैं इस पोर्शन में बात करूँ तो फोर्स यहाँ पे जो बी है मेरे पास, सबसे पहले बी की बात कर लेते हैं, जो बी है वो जैसा है आउटवर्ड, सही है। magnetic field मेरे पास बाहर की तरफ आ रहा है, सही है, और मेरा जो आई है वो इस तरफ फ्लो हो रहा है, मेरा आई इस तरफ फ्लो हो रहा है, बी आउटसाइड है, तो जो मेरा फोर्स है उसे डायरेक्शन कैसे हो जाएगी, डाउनवर्ड।
हम जैसे बता रहे हैं ये, हम यहाँ पे पाम रूल यूज़ कर सकते हैं या फिर क्या यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर हम चाहे तो left hand thumb rule use कर सकते हैं। मतलब हमें डायरेक्शन से यहाँ पे कंसर्न नहीं है, हमें मैग्नीट्यूड बताना है। सो देखो मेरे पास जो डिस्टेंस है वो क्या है, ज़ीरो से लैम्डा, मतलब ये पोर्शन क्या है अपने यहाँ पे लैम्डा, सही है। तो ये मैंने डिस्टेंस हो गया अपने पास। अब हमें पता है, क्या पता है हमें, जो फोर्स की वैल्यू होती है वो होता है अपने पास आई एल क्रॉस बी, जहाँ पे एल होता है अपने पास लेंथ है। और हमें ये बात पता है जो फोर्स होता है वो परपेंडिकुलर होता है लेंथ पे, साथ ही साथ जो हमारा फोर्स होता है वो परपेंडिकुलर होता है हमारे पास magnetic field पे। यहाँ से तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ ये जिससे बराबर है, ये हो जाएगा आई एल बी, और ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं तो साइन 90, ये हम जानते हैं फॉर्मूला साइन थीटा, और ये प्लेन जो magnetic field है वो प्लेन ऑफ लेंथ से पैरेलल सॉरी परपेंडिकुलर है, तो ये हो रहा है मेरे पास साइन 90, ये हो जाएगा आई एल बी। अब यहाँ पे लेंथ कितना है अपने पास, लेंथ मतलब इफेक्टिव लेंथ दिया हुआ है लैम्डा, डिस्टेंस है ना अपने पास, तो यही तो डिस्टेंस हमें बतानी है, सॉरी बतानी नहीं है, डिस्टेंस दिया हुआ है। तो फोर्स हो जाए मेरे पास आई लैम्डा बी, ये जो यहाँ पे हमारा एल है वो क्या है अपने पास लैम्डा, तो यही हमसे आ, बताया जाता क्वेश्चन में, और ये वैल्यू हमें प्रूफ करनी थी, सॉरी फाइंड आउट करनी थी। तो मेरे पास फोर्स की वैल्यू आ रही आई लैम्डा बी, तो यही हमारा फाइनल आंसर भी है।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।